मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय रायपुर ग्रुप के एनसीसी प्रशिक्षकों और कैडेट सम्मान समारोह में शामिल हुए। इस दौरान उन्होंने नई दिल्ली गणतंत्र दिवस परेड में शामिल प्रशिक्षकों और कैडेट को सम्मानित कर नेशनल लेवल की प्रतियोगिताओं में उत्कृष्ट प्रदर्शन करने वाले नौसेना, थल सेना और वायुसेना के कैडेटों को भी पुरस्कृत किया। कार्यक्रम को संबोधित करते हुए मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय ने कहा कि गणतंत्र दिवस के मौके पर नई दिल्ली के कर्तव्य पथ पर राज्य के एनसीसी कैडेट को परेड करते हुए देखना बहुत ही सुखद होता है। ये पूरे राज्य के लिए एक बड़ी उपलब्धि होती है। एकता और अनुशासन के ध्येय वाक्य का पालन करते हुए माँ भारती की सेवा में एनसीसी राष्ट्र प्रेम को सींचता है, राष्ट्रीय एकता को मजबूत करता है। सभी कैडेट को बधाई एवं उज्जवल भविष्य की शुभकामनाएं देता हूँ।
भाग लिए, chattisgarh का नाम रोशन किए, जिनको आज हम लोगों ने सम्मानित किया है, उनका बहुत बहुत अभिनंदन है, स्वागत है। हम उनके उज्जवल भविष्य की कामना करते हैं और आज का ये अवसर हम लोगों के लिए बड़े ही गौरव का क्षण है। गणतंत्र दिवस के मौके पर नई दिल्ली के कर्तव्य पथ पर राज्य के एनसीसी कैडेटों को परेड करते हुए देखना बड़ा ही सुखद होता है। इस परेड के लिए राज्य के किसी कैडेट का चयनित होना न सिर्फ उस कैडेट के लिए बल्कि पूरे राज्य के लिए एक बहुत बड़ी उपलब्धि होती है। जो लोग एनसीसी से जुड़े हुए हैं, जो इसे करीब से जानते समझते हैं, वे इस बात को भली भांति जानते हैं कि इस परेड के लिए चयन की प्रक्रिया आसान नहीं होती है। आप लोगों ने गणतंत्र दिवस की परेड में शानदार प्रदर्शन किया है, इसके लिए मैं आप सभी लोगों को बहुत बहुत बधाई देता हूं। हमारे कैडेटों ने भारत के विभिन्न राज्यों से आए एनसीसी कैडेटों के साथ कदम से कदम मिलाते हुए तिरंगे को सलामी दी। निश्चित ही यह आप लोगों के लिए एक अद्भुत अनुभव रहा होगा। हमारे देश की यही खूबसूरती है कि विविध भाषा और भूगोल के भारतीयों में जो सबसे आम बात है वह है राष्ट्र प्रेम। एनसीसी इसी राष्ट्र प्रेम को सींचता है, राष्ट्रीय एकता को मजबूत करता है। एनसीसी एक ऐसा संगठन है जो युवाओं को अनुशासन सिखाता है, उनके चरित्र का निर्माण करता है, उन्हें साहसी बनाता है और निस्वार्थ सेवा के लिए प्रेरित करता है। एनसीसी ध्येय वाक्य ही है एकता और अनुशासन। एनसीसी हमारे युवाओं को सेना और अन्य सुरक्षा बलों में अपना करियर बनाने के लिए प्रेरित करता है।
मुझे यह देखकर बहुत खुशी होती है कि एनसीसी में बालिकाओं की भागीदारी भी लगातार बढ़ रही है। प्रदेश में अनेक गर्ल्स बटालियन संचालित की जा रही हैं। यह बड़ी प्रसन्नता की बात है। हमारी बच्चियों ने राष्ट्रीय से लेकर अंतर्राष्ट्रीय स्तर तक एनसीसी का नेतृत्व कर chattisgarh का गौरव बढ़ाया है। भारत दुनिया का सबसे युवा देश है। आज भारत की उपलब्धियों का गौरवगान पूरी दुनिया कर रही है। इन उपलब्धियों में निश्चित रूप से युवाओं की सबसे बड़ी भागीदारी है। हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने वर्ष दो तक विकसित भारत के निर्माण का लक्ष्य देश के सामने रखा है। हमारे ऊर्जावान युवाओं के योगदान से हम सब अवश्य ही इस लक्ष्य को हासिल करेंगे और अपने देश को दुनिया के सबसे मजबूत राष्ट्र के रूप में स्थापित करेंगे। जब आप अपनी पढ़ाई पूरी कर लेंगे तब आपके सामने अपना करियर चुनने के लिए कई विकल्प होंगे। आप जो भी रास्ता चुनेंगे उसमें एनसीसी का यह अनुभव आपके लिए बड़ा मददगार होगा। एक एनसीसी कैडेट जिंदगी भर एनसीसी का कैडेट ही रहता है, भले ही उसने अपना प्रशिक्षण पूरा कर लिया हो। एनसीसी के संस्कार कैडेट के दिलो दिमाग में हमेशा हमेशा के लिए बस जाते हैं। आप भविष्य में जो भी काम करें, हमेशा याद रखें कि आप राष्ट्र निर्माण का काम कर रहे हैं। देश प्रेम को साबित करने के लिए सभी का सीमाओं पर जाना जरूरी नहीं होता है। यदि आप कुशल उद्यमी बनकर अपने जैसे नौजवानों के लिए रोजगार के अवसरों का सृजन करते हैं तो वह भी राष्ट्र की बड़ी सेवा होगी। इसी तरह राष्ट्र सेवा के और भी अनेक रास्ते हैं। गणतंत्र दिवस की परेड के लिए चयनित होकर, शामिल होकर और शानदार प्रदर्शन करके आप लोगों ने जो हा-, उपलब्धि हासिल की है, उसके लिए आप सभी को मैं पुनः एक बार बधाई देता हूं और आप सभी के स्वर्णिम भविष्य की बहुत बहुत शुभकामनाएं देते हुए अपनी बात समाप्त करता हूं। जय हिंद।